नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK online education में। उम्मीद है आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले साल हमारे उत्तराखंड में भर्तियों को एक तरह का कह सकते हैं ग्रहण जैसा लग गया था, जिसमें आए दिन आपकी जो भर्तियां हो रही थी वो बार-बार होते होते रह रह रही थी, यानी कि उनमें धांधली बाजी सामने आ रही थी। और ऐसे में जो होता है ना, जो पढ़ने वाले विद्यार्थी होते हैं, जो मेहनती छात्र होते हैं, उनके हित प्रभावित होते हैं। तो अब कहीं ना कहीं आयोग इस पर सख्ती से कार्य कर रहा है और हम, हम ऐसी उम्मीद कर सकते हैं कि आगे हमें ऐसी धांधलियाँ ना देखने को मिले और जो लोग मेहनत करते हैं उनके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। तो आज कुछ जो भर्तियाँ बीच में रद्द हो गई थी तो उनकी जो उनका जो कैलेंडर है वो अभी जारी हो चुका है। तो इसी साल आपकी जो वो परीक्षाएं हैं वो होने जा रही हैं। तो चलिए पूरी न्यूज़ को हम आज जान लेते हैं, क्या ये न्यूज़ है। इस कैलेंडर को भी हम देखेंगे कि कौन-कौन सी भर्तियां और कब-कब उनकी तिथियां रखी गई हैं। तो बने रहिएगा वीडियो में लास्ट तक। यदि आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशंस जाती रहे, आपको मिलता रहे। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम पढ़ाई के साथ-साथ यहाँ पे अपडेट्स भी आपकी भर्तियों से संबंधित आपको देते रहते हैं। तो इसी सेशन में आज हम बात करेंगे इस महत्वपूर्ण अपडेट को लेकर के। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, आयोग की तीन भर्तियों पर, तीन भर्तियों का परीक्षा कैलेंडर जारी। तो 21 मई को होगी सचिवालय रक्षक के 33 पदों की के लिए भर्ती। तो 21 मई को, चलिए पूरी खबर देख लेते हैं। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने पूर्व में रद्द की गई भर्तियों के लिखित परीक्षा का कैलेंडर कर दिया है जारी। इसके साथ ही एक सौ चौरासी अभ्यर्थियों को डिबार करने के करने से पहले कारण बताओ नोटिस जारी किए गए हैं। आयोग ने इस आयोग ने इन अभ्यर्थियों की सूची अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर दी है। तो जो इन भर्तियों में जो लोग पाए गए थे शामिल, उनकी जो सूची है वो आयोग ने अपनी साइट पर डाल दी है। जो लोग इसमें लिप्त पाए गए थे, जैसे कि VDO VPDO सबसे हाईलाइटेड इसमें भर्ती थी, तो उन सब के नाम हाईलाइटेड हो चुके हैं और उनको बैन किया गया है। तो ये अच्छी बात है कि जो लोग इसमें लिप्त थे वो सामने आ चुके हैं। और मेरा ये मानना है कि उनको अब आगे जितनी भी भर्तियां हो, ऐसे असामाजिक तत्वों को किसी भी भर्ती में मौका नहीं दिया जाना चाहिए। आप लोगों की क्या राय है इस पर मुझे कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। देखिए, जो स्नातक स्तरीय परीक्षा है 115 पदों पर उसमें होने हैं, सॉरी माफ़ कीजिएगा, उसमें जो संदिग्ध अभ्यर्थी पाए गए थे उनमें 115 सबसे ज़्यादा स्नातक स्तरीय परीक्षा 115 उसमें संदिग्ध अभ्यर्थी पाए गए थे। सचिवालय रक्षक में 14, VPDO में 35 और दरोगा भर्ती में 20। तो ये जो लोग थे जो हाईलाइटेड थे उस भर्ती में शामिल थे, जिनकी उस धांधली में जिनके नाम सामने आए हैं। मत्स्य निरीक्षक का Result जारी। तो यहाँ पर एक और न्यूज़ आपको मैं दे दूँ कि आयोग ने जो मत्स्य निरीक्षक के जो 28 पदों के लिए लिखित परीक्षा का परिणाम जो है वो जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का सत्यापन 26 अप्रैल को करने का निर्णय लिया। इसके लिए कुल 35 चयनित अभ्यर्थियों को बुलावा भेजा गया है। आयोग के अध्यक्ष मार्तोलिया ने बताया कि इससे तुरंत इसके तुरंत बाद आयोग संबंधित विभाग को अभ्यर्थियों की नियुक्ति की सिफारिश कर देगा। तो जिन लोगों का भी इसमें चयन हुआ है आ, उनको हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं हैं। तो चलिए अब हम थोड़ा कलेंडर देख लेते हैं कि जो ये आपकी भर्तियों की बात हो रही है कि तीन भर्तियों का जो कलेंडर जारी हुआ है वो कब कब होनी है। तो आप देख पा रहे होंगे उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा ये जारी किया गया है और परीक्षा का जो कार्यक्रम है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। 10 अप्रैल को ही ये जारी हुआ है, यानी कल को। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की पूर्व में निरस्त तीन प्रतियोगी परीक्षाओं की पुनर्परीक्षा आयोजित किए जाने हेतु परीक्षा कार्यक्रम निम्नानुसार निर्धारित किया गया है। तो सबसे पहले जो आपका विभाग संख्या है या पदनाम, पद कोड या विभाग का जो नाम है, तो देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं पद नाम है सचिवालय सुरक्षा के अंतर्गत रक्षक का जो रक्षक के जो पद से पद कोड है चार सौ इक्यावन छः सौ इकसठ इकतीस। तो ये और विभाग का नाम है सचिवालय प्रशासन। तो इसकी जो परीक्षा होनी है वो 21 मई को, यानी बहुत ही शीघ्र आपकी परीक्षा निर्धारित की गई है। तो जिनको भी जिनकी भी ये फॉर्म जिन्होंने भी भरे हुए हैं उनको हमारी तरफ से शुभकामनाएं हैं। देखिए दूसरा है पदनाम है वन दरोगा। तो जो वन दरोगा का है वन विभाग में पद कोड छः सौ उनासी है सात सौ चौबीस। तो ये आपकी जो परीक्षा रखी गई है ये ग्यारह जून को रखी गई है। तो इसके लिए भी आप लोग बिल्कुल तैयारी करने शुरू कर दीजिए। और जो लोग पहले से ही कर रहे हैं हमारे चैनल से आपको हिंदी तो मिल ही रही होगी, क्योंकि हिंदी के मैंने आपके जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही मैंने आपके बहुत सारे टॉपिक क्लियर करवाए हैं। और आजकल हम practiceSet हमारे जारी हैं, साथ ही साथ NCERT का सिलेबस भी मैं आ, हमारा लगातार चल रहा है। नाइन टू टेन का मैं क्लियर करवा चुकी हूँ, इलेवेंथ का अभी जारी है। तो आप लोग बने रहिएगा चैनल पर, प्लेलिस्ट में आपको सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे। अगला जो पद है, पदनाम है स्नातक स्तरीय विभिन्न पद हैं, जिसमें विभाग का नाम विभिन्न विभाग हैं, उसमें कोई एक विभाग से नहीं है, बल्कि स्नातक स्तरीय जो परीक्षा है उसमें विभिन्न विभागों से पद निकले हुए हैं। तो इनकी जो परीक्षा है वो नौ जुलाई को होनी है। तो काफ़ी कम समय आपके पास आपको मिला है। तो जो लोग भी इन भर्तियों में भर्तियों को देने वाले हैं उनको अग्रिम शुभकामनाएं हैं हमारी तरफ से। आप लोग चैनल पर बने रहिए और हिंदी अगर आपको पढ़नी है तो आप हमसे जुड़ सकते हो। हम यहाँ पे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही सब पढ़ाते हैं। और दोस्तों इसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आप थोड़ा सा मैंने ये बताना, मैं आपको थोड़ा सा मिस्टेक हो गई। देखिए यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना आपको भूल गई कि इन परीक्षाओं में वही अभ्यर्थी शामिल हो सकेंगे जिन्होंने पूर्व में आवेदन किए थे, यानी कि नए सिरे से भर्ती परीक्षाओं के लिए नए आवेदन नहीं मांगे जाएंगे। तो देखिए, जिन लोगों ने पहले ये फॉर्म भर दिए थे उन्हीं की ये परीक्षाएं होंगी। अब इसके लिए कोई नए आवेदन, नई विज्ञप्ति आपसे नहीं मांगी जाएगी, सीधे आपका पेपर होगा। तो इतना आपको ध्यान रखना है कि आपके नए आवेदन नहीं आने वाले और जिन्होंने पहले भर दिया था वही लोग इसमें प्रतिभाग करेंगे, वही लोग अब पेपर देंगे। डायरेक्टली उनका टाइम टेबल जारी हो चुका है और अब वही लोग पेपर दे पाएंगे। तो शुभकामनाएं हैं आप लोगों को हमारी तरफ से। बने रहिए चैनल पर और हिंदी पढ़ना चाहते हो तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए, share कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो like share subscribe ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। मुझे आपकी क्या राय है इस वीडियो को लेकर के मुझे ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखिए। नमस्कार।